Good morning my dear students, welcome back to SATYAPRABHA PATHSHALA. आज हम लोग स्वैलो फूड के बारे में पढ़ेंगे। मतलब कि पिछले वीडियोस में हमने पढ़ लिए थे कार्निवोरस के बारे में, उनके टीथ कैसे होंगे, ओमनीवोरस के टीथ में बताए थे कि डिफरेंट टाइप्स के टीथ होते हैं उनके अंदर। अब बात करते हैं स्वैलो फूड के बारे में। अब कुछ कुछ ANIMALS जो होते हैं ना कि सीधा का सीधा फूड सामने जो दिखता है उसे सीधा का सीधा स्वैलो कर जाता है। स्वैलो करने का मतलब सीधा उसे निगल जाना, ठीक है, निगल जाते हैं डायरेक्ट ही डायरेक्ट पूरा अंदर ही निगल जाते हैं, ठीक है। उसके अंदर क्या क्या आता है चलो देख लेते हैं। Snake swallow their food whole. बात करते हैं स्नैक्स की, तो स्नैक क्या करते हैं, पूरा एज अ होल वो क्या करते हैं, अपने फूड को स्वेलो कर जाते हैं, ठीक है। स्नैक क्या करता है, पूरा होल फूड को स्वेलो कर जाता है। While they, they do have teeth, the teeth are made for grabbing and holding their prey, not chewing, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि उनके पास टीथ होता है, ठीक है ना, टीथ नहीं होता है, मतलब कि ऐसा नहीं कि स्नेक के पास टीथ नहीं होता है, स्नेक के पास भी दांत होता है, ठीक है ना। तो उनका जो दांत होता है वो उनके जो प्रे होते हैं ना, जो उनके शिकार होते हैं, जैसे यहाँ पे बेंग इसका शिकार बना हुआ है, बेंग का मतलब मेढक, ठीक है ना, तो मेढक इसका शिकार बना हुआ है। तो मेढक को पकड़ने के लिए, एक अच्छे से कैच करने के लिए उसको ये टीथ का अपना यूज करते हैं, ठीक है ना। चिविंग के लिए नहीं यूज करते, नॉट यूज फॉर चिविंग। तो इनके जो टीथ होते हैं चिविंग के लिए नहीं यूज होते, चबाने के लिए नहीं यूज होते हैं, ठीक है। डायरेक्ट ये फूड को क्या कर जाते हैं, स्वेलो कर जाते हैं। Snakes have powerful muscle. In fact एक बात करूँ स्नैक्स की, तो स्नैक की मसल बहुत ही पावरफुल होती है, ठीक है ना। They use this muscle to move food, to moving food as well as swallowing. इस मसल का, इस पावरफुल मसल का यूज करके ये क्या करते हैं, फूड को मूव करते हैं। मतलब फूड को मूविंग करने का मतलब होता है कि एक पार्ट में स्वेलो किए तो यहाँ से अंदर की तरफ मूव करवाने में मदद करते हैं, ठीक है ना। और उसे क्या करते हैं, स्वेलिंग करने में मदद करते हैं, ठीक है। These muscle move food down along the throat into the snake's stomach. ये मसल क्या करता है ना, इस मसल का हेल्प करके ये मुंह से स्टोमक तक अपने फूड को क्या करते हैं, पहुंचाते हैं। अब देखो बताते हैं, frog's tongue is attach to the front of its mouth. अब ये तो बात हुआ किसका, स्नेक का, ठीक है ना। अब बात करते हैं फ्रॉग का। तो फ्रॉग के साथ क्या है कि frog's tongue is attach to the front of its mouth rather than the back, back like humans, ठीक है ना। ये फ्रॉग का जो टोंग होता है ना वो सीधा का सीधा माउथ से ही अटैच्ड होता है, ठीक है। अब जैसे हमारा टोंग होता है, हमारा टोंग बैक से अटैच्ड होता है, ठीक है ना, वो माउथ से हम लोग ज्यादा दूर तक नहीं निकाल सकते, ठीक है। पर एक फ्रॉग है तो फ्रॉग का टोंग माउथ से ही अटैच्ड होता है, तो बहुत ज्यादा दूर तक बाहर निकाल सकता है अपने, अ, जीभ को, ठीक है ना, टोंग को। तो when frogs Seize an insect throw its sticky tongue out ठीक है ना? तो जब भी फ्रॉग क्या करेगा इंसेक्ट को देखेगा इट क्या करेगा? It throws its sticky tongue out वो अपना स्टिकी टोंग को बाहर निकालेगा of its mouth and wrap around its prey और प्रे के आसपास फैला देगा। क्या होगा कि जैसे प्रे उसके अंदर चिपकेगा, उसको तुरंत पकड़ लेगा, पकड़ करके सीधा मुँह के अंदर लेकर के आएगा। The frog's tongue then snaps back and throw the food down into the throat फिर तुरंत उसे क्या कर लेता, पकड़ लेता और सीधा का सीधा उसके गला में उस फ़ूड को घोट लेता है, ठीक है ना? सीधा का सीधा गला तक फ़ूड को पकड़ करके लेकर के आता है, ठीक है? आगे बात करते हैं हम लोग नॉइंग फ़ूड की ग्नॉ फ़ूड ठीक है ना? नॉ फ़ूड का मतलब क्या होता है? समझो। इसमें मतलब ग्नॉ का नॉइंग का मतलब होता है क्या? नॉइंग का मतलब होता है कि जो फ़ूड है फ़ूड को रिपीटेडली बाइट करना रिपीटेडली यहाँ पे साफ़ लिखा हुआ भी है, चलो ये भी चीज़ मिली गया हमें, ठीक है ना? Gnawing food means bite food repeatedly मतलब फ़ूड को बार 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 चबाना बोलते हैं, ठीक है ना? मतलब बार बार चबाने का मतलब क्या होता है? चबाना नहीं बोलते, उसको बार बार बाइट करना बोलते हैं मतलब बहुत तेज़ी में, जैसे चूहा को खाते देखो, बहुत तेज़ी में बार बार अपने दांत को चलाता है, ठीक है ना? वैसे आप खरगोश को खाते देखो, बहुत तेज़ी में बार बार अपने दांत को चलाता है, इसको नॉइंग फ़ूड बोलते हैं, ठीक है? तो रैबिट, स्क्वायरल, इसमें कौन कौन आते हैं? तो रैबिट, स्क्वायरल, रैट, यही लोग आते हैं, यही लोग इस तरीके का क्या करते हैं कि यूज़ करते हैं फ़ूड का, ठीक है ना? तो रैबिट्स हो गया, स्क्वायरल हो गया, and rats have pair of very sharp long front teeth food, ठीक है ना, बाइट their food, ठीक है ना। तो इनके बहुत शार्प लॉन्ग फ्रंट टीथ होते हैं, आगे का टीथ बहुत शार्प होता है ताकि वो क्या कर सके, वो बहुत बाइट कर लेते हैं। The with this the food with this with this teeth, ठीक है ना। वो क्या करते हैं, उसी टीथ का यूज़ करके रिपीटेडली बार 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 बहुत जल्दी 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 तो वो उसको क्या करते हैं कि फ़ूड को नॉ करते हैं, यानी कि बार बार उसको काटते हैं, ठीक है, और उसे मतलब इनफैक्ट उसको <clears throat> काट करके इनफैक्ट खाते भी है उस चीज से, ठीक है ना। तो इस तरीके का इनका पेयर ऑफ़ टीथ जो होता है, ठीक है, इस तरीके से इनका मदद करता है आगे का जो टीथ होता है। वही बात करते हैं अगर सकिंग की, ठीक है ना, तो जैसे कुछ कुछ मस्क्यूटो होते हैं, तो मस्क्यूटो क्या करता है, आपके खून को सक करता है, चूसना जिसको बोलते हैं, ठीक है ना। तो मस्क्यूटो आपके खून को सक कर लेता है अंदर। तो अब जैसे लीचेज है, ठीक है ना, तो leeches also suck the blood from the animals, animals से ब्लड को ये भी सक करता है, ठीक है ना। इनफैक्ट यही नहीं चीज है, अगर तितली की एक बात करो, एक बटरफ्लाई की बात करो, नीचे नहीं दिया कि एक butterfly uses its proboscis to drink the nectar, ठीक है ना। यानी कि ये भी क्या करते हैं, अपने प्रोबोसिस का इस्तेमाल करके, प्रोबोसिस मतलब उसका जो आगे का आ, मतलब होता है ना कि वो ठोर वाला पार्ट होता है जिससे वो क्या करते हैं, नेक्टर को खींच करके अपने बॉडी के अंदर लेकर के आती है, ठीक है ना, that is called the proboscis. तो नेक्टर को जैसे होते हैं, ठीक है ना, फ्लावर होते हैं, ठीक है ना, फ्लावर के अंदर नेक्टर होते हैं, तो ये नेक्टर को यहाँ से कलेक्ट करने के लिए अपने प्रोबोसिस का यूज़ करते हैं और वहाँ से नेक्टर कलेक्ट करके अपने बॉडी के अंदर लेकर के आते हैं, ठीक है।
बटरफ्लाई हो गई, या फिर अगर बी की बात करें, बी, तो बी भी नेक्टर को क्या करती है, वो भी नेक्टर को सक ही करती है, ठीक है ना। मॉस्क्यूटो सक करता है, लीच सक करता है, लीच का मतलब होता है जोंक, ठीक है ना। अब देखो proboscis is a long flexible tube like a straw and butterfly tongue, ठीक है। ये क्या होता है, प्रोबोसिस बटरफ्लाई का टंग होता है और एक स्ट्रॉ लाइक स्ट्रक्चर होता है, मतलब ऐसे एक लंबा सा स्ट्रॉ होता है, इसके अंदर से वो क्या करते हैं, लंबा सा स्ट्रॉ के अंदर से इधर से नेक्टर अपने नेक्टर को ये करके यहाँ से नेक्टर को यहाँ, मतलब कोई फ्लावर है यहाँ पे, ठीक है, समथिंग ऐसे कोई फ्लावर है, तो इस फ्लावर से क्या कर रही है, नेक्टर को सक करके अपने बॉडी के अंदर, ये बॉडी के अंदर अपने लेकर के आ रही है बटरफ्लाई, ठीक है ना। बटरफ्लाई फ्लावर को अपने बॉडी के अंदर लेकर के नेक्टर को यहाँ पे सक कर रही है फ्लावर से, ठीक है। तो ये सकिंग फ़ूड के बारे में पढ़ गया, जिसमें हमारे बटूटो आ रहे हैं, हमारे बटरफ्लाईज आ रहे हैं। आगे हम लोग देखते हैं क्या है कि इसमें आगे food chain, that is our last topic, ये हमारा लास्ट टॉपिक का मतलब चेन, फ़ूड चेन का मतलब क्या होता है, प्लांट यूजेज सनलाइट। अब जैसे एक एग्जांपल देखो, यहाँ पे कुछ जो चीज लिखा हुआ है इस चीज को समझना। प्लांट यूजेज सनलाइट, अब देखो क्या प्लांट किस चीज का यूज करता है, सनलाइट का यूज करता है, किस चीज के लिए, अपने खाना को बनाने के लिए, sunlight, water, nutrient to make their own food, ठीक है ना। लेकिन ANIMALS क्या होते हैं, एनिमल प्लांट पे डिपेंड करता है या फिर दूसरे एनिमल पे डिपेंड करता है अपने खाना के लिए। हम खुद ले लो ना, हमें ही ले लो ना, हमें क्या करते हैं, हम या तो दाल चावल खा सकते हैं, नहीं तो दूसरे एनिमल को खा सकते हैं, और कुछ खा सकते हैं क्या? अगर दूध की भी बात करें तो दूध पीते हैं तो दूध कहाँ से मिलता है, हमें एनिमल से ही मिलता है, समझ रहे हो ना। तो हम डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली एनिमल पे भी डिपेंडेंट है, या फिर हम एनिमल पे नहीं तो प्लांट पे डिपेंडेंट है, ठीक है ना। हम डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली सारे ANIMALS प्लांट पे डिपेंडेंट है और सारे ह्यूमंस क्या है तो एनिमल और प्लांट इन चीजों पे डिपेंडेंट है, ठीक है। अब बात करते हैं फ़ूड चेन क्या होता है। Food chain so who eats whom. Food chain, food chain हमें यह बताता है कि कौन किसको खाता है, मतलब पूरे संसार में जो भी जीव जंतु है कौन किसको खाएगा, ठीक है ना। इन हैबिट, ये ना हैबिटेट मतलब जो उसके हैबिटेट में पाया जाएगा उसी को खाएगा। Starting out with a plant and ending with the animal, plant से स्टार्ट करेंगे और एनिमल पे खत्म करेंगे, ठीक है। तो आइए थोड़ा सा फ़ूड चेन के बारे में देखते हैं हम लोग। नीचे क्या है ये चीज तो इधर गया। देखो सबसे पहला चीज यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, इस तरीके से टेबल बना करके दिया गया सारे चीज को, पूरे टेबल को हम लोग समझते बंद करके। सबसे पहले सन का एनर्जी आया, सन के एनर्जी को कौन यूज किया, प्लांट यूज किया, ठीक है ना। Makes and store the carbohydrate in its cell, carbohydrate sun के एनर्जी को यूज किया, सन के एनर्जी को यूज किया, पानी को यूज किया और अपने क्या किया कि अपने सेल के अंदर कार्बोहाइड्रेट को क्या किया, स्टोर किया, मतलब खाना बनाया, खाना बनाने के बाद कार्बोहाइड्रेट को अपने सेल के अंदर स्टोर किया, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे दिया फोटोसिंथेटिक मशीन। फोटोसिंथेटिक मशीन का मतलब होता है जो खाना खुद बनाता है, ठीक है ना, मतलब प्लांट के खाना बनाने की प्रोसेस को हम लोग फोटोसिंथेसिस बोलते हैं, ठीक है। जैसे हम खाना को कुक करने के प्रोसेस को कुकिंग बोलते हैं ना, वैसे ही खाना प्लांट के खाना बनाने के प्रोसेस को फोटोसिंथेसिस कहा जाता है, ठीक है। तो ये एक फोटोसिंथेटिक मशीन हुई, मतलब प्लांट क्या करेगी, फोटोसिंथेसिस करेगी, that's why it is called the photosynthetic machine, है ना।
अब उसके बाद बात करते हैं ग्रीन प्लांट्स। तो फोटोसिंथेटिक मशीन कौन होता है भाई? तो ग्रीन प्लांट्स होता है, ठीक है ना। And that's why it is also called the producer, और उन्हें हम लोग प्रोड्यूसर भी कहते हैं। क्यों प्रोड्यूसर कहते हैं? क्योंकि यही तो फूड को प्रोड्यूस कर रहा है, सबसे पहले फूड को यही तो प्रोड्यूस कर रहा है, that's why the plant is called the producer. अब जो प्लांट को खाएगा that is called the primary consumer. जो प्लांट को खाएगा प्लांट प्रोड्यूसर हो गया, जो प्रोड्यूसर को खाएगा वो प्राइमरी कंज्यूमर होगा। जो प्रोड्यूसर को खाएगा क्या होगा, एक बार फिर से बोलो मेरे साथ, जो प्रोड्यूसर को खाएगा वो क्या होगा, प्राइमरी कंज्यूमर। क्या होगा, प्राइमरी कंज्यूमर। और जो प्राइमरी कंज्यूमर होता है they are herbivorous होते हैं। क्यों हार्बीवोरस होते हैं? Because they eat only the animals. जो एनिमल को सिर्फ खाता है वो हार्बीवोरस होता है, समझ रहे हो ना। जो एनिमल को सिर्फ खाता है वो हार्बीवोरस होता है। And all the primary consumers are the herbivorous because they eat directly the plant products, ठीक है। आगे मैं बात करता हूं कि प्लांट ईटर्स, प्लांट ईटर्स जो प्लांट को खाने वाले होते हैं, मतलब उसी में वहीं पे बोला गया कि plant eaters is called the herbivorous is called the primary consumer. अब देखो जो प्राइमरी कंज्यूमर को खा जाए, जो प्राइमरी कंज्यूमर को ही खा जाए, मतलब ये खरगोश खाया प्लांट को, और जो प्लांट जो खरगोश को ही खा जाए that is called the carnivorous. क्योंकि वो एनिमल के पार्ट को खा रहा है, इसलिए उसे हम लोग क्या बोलेंगे, कार्निवोरस बोलेंगे। And now it is called the secondary consumer. जैसे पहले जो प्लांट्स के प्रोडक्ट, पहले प्लांट्स आया, प्रोड्यूसर प्लांट के प्रोडक्ट को खाया कौन, ये खरगोश, then खरगोश is called the primary consumer. And खरगोश को खाया कौन, ये snake, then snake is called the secondary consumer. Snake को क्या बोलेंगे, सेकेंडरी कंज्यूमर बोलेंगे, क्योंकि ये डायरेक्टली क्या कर रहा है कि प्राइमरी कंज्यूमर को कंज्यूम कर रहा है, प्राइमरी कंज्यूमर को खा रहा है, ठीक है ना। Catches and eaters of the other animals, ये क्या कर रहा है कि कैचेस उसको दूसरे एनिमल को पकड़ता है और सीधा उसको खा जाते हैं, ठीक है। उसके बाद है टर्शियरी कंज्यूमर। टर्शियरी कंज्यूमर किसको बोलते हैं, तो eaters of the other animal. जो अदर एनिमल यानी कि ये सब एनिमल क्या कर रहे हैं ना, जो इसको खा रहे हैं, जो रैबिट्स को खा रहे हैं, जो प्राइमरी कंज्यूमर को जो खा रहा है, ये क्या करते हैं ना, ये उस प्राइमरी कंज्यूमर को ही खा जाता है। मतलब ये स्नेक खाया इसको तो ये खा जाएगा स्नेक को, समझ आ रहा है। तो इसके अंदर, इसके बॉडी के अंदर जो एनर्जी है उसका एनर्जी इसको अंदर मिला। सबसे पहले प्लांट का एनर्जी रही इसको, इसका एनर्जी स्नेक को, इस स्नेक का एनर्जी ईगल को मिला, ठीक है। तो यही चीज कह रहा है यहाँ पे, इसी को हम लोग फूड चेन बोलते हैं कि एक एनर्जी हमेशा एक बॉडी से दूसरे बॉडी ट्रांसफर होते रहते हैं यहाँ पे। अब eaters of the other animal, ये अदर एनिमल को खाता है, and that's why it is also called the carnivorous, क्योंकि तो इसे भी को खा रहा है तो इसे भी कार्निवोरस ही हम लोग कहेंगे, ठीक है। आगे है हमारा यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया गया है। हाँ। उस एग्जाम्पल में क्या है कि सन से आया प्लांट्स, प्लांट से कैटरपिलर आया, कैटरपिलर से फिर वहां से बर्ड्स आया। That is the एक इसी को हम लोग एक फ़ूड चेन बोलते हैं। सन का एनर्जी प्लांट यूज़ किया, प्लांट का एनर्जी कैटरपिलर यूज़ किया, कैटरपिलर का एनर्जी बर्ड यूज़ की, ठीक है ना? That is called the food chain. मतलब food chain is just a process in which it shows that who eats whom, कौन किसको खाता है। मतलब एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हर एनिमल एक दूसरे एनिमल को खाते हैं। खाने का मतलब होता है हर एनिमल एक दूसरे एनिमल की एनर्जी को कंज्यूम करते हैं, ठीक है ना? और हर एनिमल एक दूसरे एनिमल पे डिपेंडेंट होते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं इस तरह। The food, that is called the food chain, ठीक है? तो चैप्टर थ्री यहाँ पे ओवर। बाकी आप समरी और ग्लोसरी ये सब याद करोगे। ग्लोसरी तो हम हमेशा देते हैं कि भाई ग्लोसरी को तो याद इंपॉर्टेंट है, ग्लोसरी को तो याद करना ही है, एंड समरी को भी एक बार पढ़ लेना है। बाकी उसके बाद क्वेश्चन आंसर बनाने की कोशिश करना, आपको तो क्वेश्चन आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना? उससे मैच कर लीजिएगा क्वेश्चन आंसर कहाँ तक सही है, कहाँ तक क्वेश्चन आंसर सही नहीं है, ठीक है? और अगर इसके बाद कोई भी दिक्कत, कोई भी डाउट्स हो तो आप डायरेक्टली मैसेज करें, आपके हर एक डाउट्स का, हर एक क्वेश्चन का आंसर मिलेगा यहाँ पर, ठीक है? तो चलिए, thank you very much for watching this videos. आगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे चैप्टर फोर के बारे में, feet claws and feet claws and flight. पता नहीं इतना लंबा चैप्टर तो हम आज तक जीवन में नहीं पढ़े, मतलब आ, इतना लंबा नाम एक ही चैप्टर के अंदर फीदर्स भी है, बीक्स भी है, फीट्स भी है, क्लॉज भी है, फ्लाइट भी है। छोटा छोटा आज इस चैप्टर पे चर्चा करने से कोई फायदा ही नहीं है, ठीक है ना? हम लोग बस इतना ही, आज ये चैप्टर फिनिश, कल हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर फोर। ये भी चीजें, जो भी चीज यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है ना, लेमना डेमना टेमना, इन सब चीजों को कल पढ़ेंगे, ठीक है? Okay, thank you, thank you for watching this video.